जय हिंद गाइस, स्वागत है आपके अपने चैनल 24 by 7 CA Zone में। और आज की क्लास हमारी है जीके और सीए, मतलब कि जनरल नॉलेज और करंट अफेयर्स का दोनों का मिक्सचर है। बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं आपको देखने को मिलेंगे, सो वीडियो को लास्ट तक देखना। टॉप 25 क्वेश्चंस की सीरीज़ जो है ये चलती रहेगी। सो अगर आप इसको करना चाहते हो, ये क्लासेस हमारी करना चाहते हो, तो चैनल पे फ्री ऑफ कॉस्ट आप ज्वाइन कर सकते हो। जस्ट आपको एक बटन प्रेस करना है जो कि सब्सक्राइब का होगा। सब्सक्राइब बटन प्रेस करके आप हमारी फैमिली को ज्वाइन कर सकते हो और बेल बटन दबा सकते हो, जिससे आने वाले दिनों में सभी लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन और सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करते हैं और फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। सो आपको बताना है कि इसमें मॉन्टैग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म जो है इसका ईयर कौन सा है। मॉन्टैग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म को और किस नाम से जानते हैं, comment बॉक्स में आप लोग comment करके बताना। लेकिन पहले यहाँ पे पूरी क्लास कर लीजिए और इसमें बताइए कि मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म जो है ये किस ईयर में हुआ था। तो मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म की बात करें तो ये हुआ था हमारा 1919 में। ओके, सो ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, second round table conference year. Second round table conference जो है ये कब हुआ था आपको ये बताना है। तो इम्पॉर्टेंट है, सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो है ये हुआ था 1931 में। फर्स्ट वाला हुआ था 1930 में और जो थर्ड वाला था वो हुआ था 1932 में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो यहाँ पे 1931 करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका Hindustan Republic Association. Hindustan Republic Association का फॉर्मेशन कब हुआ था आपको बताना है ईयर। 1922, 1928, 1929 या 1930। सो हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन का फॉर्मेशन हुआ था 1928 में, इसलिए आपका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, boycott of Simon Commission. Simon Commission का जो बहिष्कार किया गया था वो किस ईयर में किया गया था? 1927, 1928, 1929 या 1930। और बता दूं कि इससे पहले भी मैंने बहुत सारी क्लासेस हमने करवा रखी हैं, हमने और आपकी मैम ने मिलके, जिसमें आपको कंप्यूटर के क्वेश्चन, जीके के क्वेश्चंस और वेरियस, मतलब हर तरीके से आपको जनरल नॉलेज जो है जहाँ जहाँ से क्वेश्चंस देखने को बनते हैं वो सारे ही टॉपिक्स कवर करवा रखे हैं। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लेना, आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी हर एक कोर्स के लिए, तो वो आप वहाँ पे भी जो प्रीवियस क्लासेस हैं उसको भी कवर करना, वहाँ से आपका भी बहुत सारे टॉपिक्स कवर हो जाएंगे और एंट्रेंस एग्जाम में बहुत कुछ देखने को मिलेगा। बॉयकॉट ऑफ साइमन कमीशन की बात करें तो 1927 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सेशन अगर अच्छा लग रहा हो तो लाइक कर दीजिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, आपको बताना है क्विट इंडिया मूवमेंट का जो है ईयर क्या था। क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन का जो ईयर है किस साल में ये शुरू हुआ था। तो क्विट इंडिया मूवमेंट की बात करें तो 1942, 1942 जो है 1942 ईयर में क्विट इंडिया मूवमेंट आया था। खेड़ा मूवमेंट, खेड़ा मूवमेंट जो है किस ईयर में आया था? 1919, 1920, 1940 या 1918? देखिए ये सब इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, इसीलिए मैंने यहाँ पे आपको ये क्वेश्चंस रख रखे हैं, ठीक है। सो यहाँ पे खेड़ा मूवमेंट जो है बात करें तो 1918, 1918 आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आगे आने वाले दिनों में और भी क्लासेस आती रहेंगी और यहाँ पे कुछ भी अगर आपको प्रॉब्लम है तो आप comment बॉक्स में comment कर देना। किसी सब्जेक्ट में दिक्कत आ रही है तो उस सब्जेक्ट की भी हम क्लास जो है आपको प्रोवाइड कर देंगे, चाहे वो रीजनिंग हो, चाहे मेंटल एप्टीट्यूड हो या इंग्लिश हो, ठीक है। तो दांडी मार्च की बात करें तो दांडी मार्च हमारा 1930 में हुआ था। Current affairs और जीके का सेक्शन से आपके 60 क्वेश्चंस आने हैं, 60 नंबर के। सो मेहनत तो करनी पड़ेगी और मेहनत करेंगे तो ज़रूर सफल होंगे। तो battle of Plassey, battle of Plassey कब हुआ था? ये बैटल ऑफ प्लेसे किसके किसके बीच में हुआ था, ये comment करके आप लोग बताइएगा। बहरहाल इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो हो जाएगा 1757। बैटल ऑफ प्लेसे जो है 1757 में हुआ था। अब कुछ यहाँ पे आपको देख सकते हैं आप, जैसे कि ये करंट का क्वेश्चन है। अभी 8 स्टेट के गवर्नर बदले गए थे, लेकिन उसमें से कुछ जो इम्पोर्टेंट है वो मैं आपको चार, तीन चार यहाँ पे करवा दूंगा। So present governor of Karnataka की बात करें, अभी की बात हो रही है 2021 की, तो प्रेजेंट गवर्नर ऑफ कर्नाटका की बात करें तो ये कौन है? थावर चंद गहलोत। ये सब अभी चेंज हुए हैं, इसलिए आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे आपके एंट्रेंस एग्जाम के क्वेश्चंस के पर्पज़ से। प्रेजेंट गवर्नर ऑफ मिज़ोरम, तो मिज़ोरम की बात करें तो मिज़ोरम यहाँ पे कौन आंसर होगा? मिज़ोरम के लिए हरीलाल बाबू करके ये जो पर्सन है ये अभी गवर्नर के गवर्नर बने हैं मिज़ोरम के। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अब आपको मध्य प्रदेश का गवर्नर बताना है। तो मध्य प्रदेश और ये सब चीज़ें रिवाइज ज़रूर करिएगा। अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो वेल एंड गुड, नहीं बना रहे हैं तो वीडियोस को ही बार बार देखिएगा, तभी आपके दिमाग में चीज़ें बैठेंगी। एक बार में यार कुछ भी नहीं होता है, कंप्यूटर नहीं हो लेकिन कंप्यूटर से तेज हो, बट कैसे तेज बनना है वो आपको पता है रिवाइज कर करके। यहाँ पे present governor of Madhya Pradesh 2021 की बात करें तो कौन है? मंगू भाई, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, present governor of Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश के जो प्रेजेंट गवर्नर हैं, प्रेजेंट में 2021 की बात हो रही है अभी प्रेजेंट की, ठीक है, 8 गवर्नर चेंज हुए हैं जैसा कि मैंने आपको बताया अभी पहले।
तो present governor of Himachal Pradesh की बात करें तो राजेंद्र विश्वनाथ जो है, आपको ध्यान रखना है, राजेंद्र विश्वनाथ जो है वो अभी प्रेजेंट में हिमाचल प्रदेश के गवर्नर बनाए गए हैं 2021 का अभी, ठीक है। ये कुछ आप इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स हैं आपके सामने। Dhanu Jatra is the festival of, ये I S I वाला मत समझ लेना, ठीक है, ये इज़ लिखा है, वो कैप्स लॉक ऑन रह गया यार। चलो इसको मैं यहाँ पे शॉर्ट बना देता हूँ, यहाँ पे डॉट रख दूँ, अब हो गया, ठीक है, इज़। <laughs> बहरहाल यहाँ पे आप बताइए Dhanu Jatra is the festival of, कहाँ का फेस्टिवल है? तो धनु जात्रा की बात करें, एक, एक इम्पॉर्टेंट फेस्टिवल है और उड़ीसा पुरी जो है, जगन्नाथपुरी जहाँ पे है, वही उड़ीसा जो है आपका आंसर हो जाएगा। धनु जात्रा फेस्टिवल जो है उड़ीसा में मनाया जाता है। नेक्स्ट अगेन एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पे, बोनालू। तो बोनालू जो है ये किस स्टेट का फेस्टिवल है, किस स्टेट में मनाया जाता है, आपको बताना है। ऑप्शंस आपके सामने है मध्य प्रदेश, यूपी, उत्तर प्रदेश, बिहार, तेलंगाना। बहुत से बच्चे इसमें यूपी मार देंगे कि हम यहाँ पे एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हैं तो यूपी का ही पूछा होगा, but Bonalu is not a festival of UP. Okay, Bonalu is a festival of Telangana. थोड़ा ऑकवर्ड है, याद रखना है आपको, बोनालू जो है ये तेलंगाना का फेस्टिवल है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। तानसेन संगीत समारोह बिलोंग्स टू, बहुत बार पूछा जाता है कि जो तानसेन संगीत समारोह है या तानसेन सम्मान जो है ये कौन सा स्टेट देता है और तानसेन संगीत समारोह की कौन सा स्टेट मनाता है, कहाँ से बिलोंग करता है, ये सब चीज़ें आपके पूछे जाती हैं। तो तानसेन संगीत समारोह की जब भी बात आए तो ये मध्य प्रदेश आप ध्यान रखना, ठीक है। मध्य प्रदेश एक ऐसा स्टेट है जो मतलब पॉलिसीज़ और स्कीम निकालने में नंबर वन पे है। हर एक जगह पे, हर एक दिन, मतलब हर अगले दिन, हर अगले हफ्ते, हर अगले महीने इनकी स्कीम आया करती है। अच्छी बात है, अच्छा काम करते हैं। ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स 2021 कौन जीता था? तो ये ग्रैंड प्रिक्स वाले भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, करंट के क्वेश्चन है, इसलिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं आपके एंट्रेंस एग्जाम के पर्पज से। यहाँ पे देखें तो सारे ही नाम बहुत ही नाम है, लेकिन आपको याद रखना है कि जो ग्रैंड प्रिक्स है वो यहाँ पे क्रिकेट से बिलोंग नहीं करती तो पोलार्ड कैंसिल, फुटबॉल से बिलोंग नहीं करती मेसी कैंसिल। लेकिन ये दो ऑप्शंस जो हैं आपको कंफ्यूज करेंगे और हो सकता है जिसने पढ़ा हो तो वो लुइस हैमिल्टन लगा के आए, बट वो ऑप्शन गलत हो जाएगा, क्योंकि अक्सर ऐसा देखा गया है कि जो कुछ भी अगर ये ग्रैंड प्रिक्स वगैरह होते हैं ना तो मैक्सिमम टाइम ये लुइस हैमिल्टन ही जीतते हैं। और इस बार क्या हुआ है ना, जो प्रिक्स है इसमें मैक्स वेस्टर ये जो है इन्होंने जीता है, ठीक है। मैक्स वेस्टरपन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स 2021 मैक्स वेस्टरपन आपको याद रखना है। सेकंड लार्जेस्ट क्रिकेट स्टेडियम की बात करें, अभी फर्स्ट लार्जेस्ट क्रिकेट स्टेडियम की बात करें तो ये तो अहमदाबाद में है, मोटेरा स्टेडियम, जिसका नाम अभी चेंज करके क्या रख दिया गया, नरेंद्र मोदी स्टेडियम, ठीक है। लेकिन अभी सेकंड लार्जेस्ट क्रिकेट स्टेडियम की बात आ जाती है तो सेकंड लार्जेस्ट क्रिकेट स्टेडियम ये जो है राजस्थान में खोला गया है।
नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है, कोल प्रोड्यूसिंग में नंबर वन स्टेट कौन सा है? कोल प्रोड्यूस करने में नंबर वन स्टेट कौन सा है आपको बताना है। तो कोल प्रोड्यूस करने में जो सबसे नंबर वन पे स्टेट है वो है आपका Chhattisgarh. Okay, Chhattisgarh is the number one state for producing coal. Purest form of carbon, purest form of carbon आपको बताना है, डायमंड, प्योरेलाइट, डायराइट या क्यूलामाइट। सो प्योरेस्ट फॉर्म बोले या हार्डेस्ट फॉर्म बोले, ठीक है, प्योरेस्ट फॉर्म या हार्डेस्ट फॉर्म, दो बात एक ही आएगी, आंसर आपका डायमंड ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, पीएम ऑफ हाइटी। अब आप में से कईयों ने इसका नाम नहीं सुना होगा। ये पीएम ऑफ द हाइटी जो है ना, ये दो द हाइटी है, इसका कैपिटल क्या है आप लोग सर्च करना और comment में comment करके बताना, comment बॉक्स में comment करके बताना। और यहाँ पे पीएम जो आंसर होगा इसका वो हो जाएगा एरियल हेनरी, ठीक है। आपको पता चलेगा कि हाइटी जो है कहाँ की है या कहाँ पे किस कंट्री में ये हाइटी या किस कंट्री के आसपास ये पड़ती है, ठीक है। तो इसलिए comment करके ज़रूर बताना। पीएम ऑफ द हाइटी की बात करें तो एरियल हेनरी इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। Option number A is the correct answer for this question. Next question पे चलते हैं, second largest public sector bank, second largest cricket stadium अभी कहाँ का हमने बताया था, राजस्थान। अब second largest public sector bank की बात आ गई है तो second largest public sector bank आपका हो जाएगा इंडियन ओवरसीज बैंक। ये अपडेटेड है, करंट का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। Baihetan dam is in, Baihetan dam ये जो है अभी रिसेंट का क्वेश्चन है, अभी नया नया डैम है ये। तो बाइहेटन डैम जो है ये कहाँ का डैम है, मतलब कौन सी कंट्री में आपको ये देखने को मिलता है, चाइना, इंडिया, नेपाल या भूटान। सो बाइहेटन डैम की बात करें तो ये हमारा चाइना से बिलोंग करता है, चाइना में बाइहेटन डैम हमको देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको आपके सामने, और जो थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है आपको अगर आपने पहले भी Current affairs पढ़े हैं तो, लेकिन इस क्वेश्चन के बाद से आपको ये कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। यंगेस्ट ग्रैंड मास्टर की बात करें तो कौन है इस समय, अभी करंट का क्वेश्चन है, यंगेस्ट ग्रैंड मास्टर। तो अभिमन्यु मिश्रा जो है, अभिमन्यु मिश्रा ये जो है यंगेस्ट ग्रैंड मास्टर अभी बने हैं, और ये कहाँ से बिलोंग करते हैं तो ये यूएसए से बिलोंग करते हैं। ओके, याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, करंट का क्वेश्चन है, इसलिए आपके एंट्रेंस एग्जाम के पर्पज से इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ड्रिंक फ्रॉम टैप फैसिलिटी, अब ड्रिंक फ्रॉम टैप फैसिलिटी ये किस स्टेट की योजना है या किस स्टेट की एक स्कीम टाइप की है। सो यहाँ पे बात करें तो ड्रिंक फ्रॉम टैप फैसिलिटी ये जो है स्कीम ये आपकी बिलोंग करती है उड़ीसा से। कहाँ से? उड़ीसा से, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें, which Asian country declared malaria free to itself, कौन सी एशियन कंट्री है जिसने अपने आप को मलेरिया फ्री घोषित कर दिया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, बताना है आपको, चाइना, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया या नेपाल।
So according to this question यहाँ पे जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चाइना जो है, China declared itself free from malaria. Okay, next question पे चलते हैं। सो दैट्स ऑल गाइस, यही 25 क्वेश्चन कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जहाँ पे आपको कुछ इंपॉर्टेंट मूवमेंट्स, कुछ इंपॉर्टेंट फेस्टिवल, कुछ इंपॉर्टेंट आपको डेट्स देखने को मिली, कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे करंट अफेयर्स, कुछ इंपॉर्टेंट गवर्नर्स देखने को मिले और पीएम देखने को मिले, बहुत कुछ आपको बताया। सेशन कैसा लगा इसको लाइक कर दीजिए अगर अच्छा लगा, नहीं अच्छा लगा तो डिसलाइक कर दीजिए और comment बॉक्स में comment छोड़ दीजिए कि सर हमको ये सेशन अच्छा नहीं लगा, और अगर अच्छा लगा तो वो भी comment छोड़ दीजिए कि हाँ सर ये सेशन हमें अच्छा लगा। और आपको वीडियोस चाहिए ऐसी तो comment बॉक्स में comment करके ज़रूर बताना, क्योंकि जब आपका comment आता है और रिव्यूज़ आते हैं तभी हमारा और अच्छे से मन लगता है कि हाँ बच्चे जो है पढ़ना चाहते हैं, और जब पढ़ना चाहते हैं तो हम भी पढ़ाना चाहते हैं, तो डेफिनेटली आपको पढ़ाएंगे। फ्री ऑफ कॉस्ट सब कुछ अवेलेबल है, प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, वहाँ से जाके आप उसको ऑपरेट कर सकते हो, वहाँ पे जाके विजिट कर सकते हो, सारी प्लेलिस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट। और चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो, प्लस बेल बटन दबा सकते हो, क्योंकि आने वाले दिनों में हम आपके लिए लेटेस्ट अपडेट्स, लेटेस्ट नोटिसेस और सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत।